नमस्कार आप देख रहे हैं दर नियूज मैं हूँ आपके साथ हरजुन खजूरिया जी हाँ आपको बता दे जहाँ एक दिन पहले कंगना रनोत ने ये कहा था कि राहूल गांदी के लिए ड्रग्स टेस्ट करवाने की जुरूरत है और उसके बाद दिललगातार बीजेपी और कॉंग्रेस के कारेकरताओं के बीच जो है वो सोशल मीडिया पर वार चल रही थी अगर बात की जाए यहाँ पर इस फोटो की तो इसमें दिखाने का प्यास किया गया है जो राहूल गांदी हर एक से पूछते हैं कि आपकी कास्ट क्या है आपकी जाती के हो पत्रकारों को भी पूछते हैं और राहूल गांदी जब यह पत्रकारों से पूछते हैं उसके ब जवाब देना चाहिए राहूल गांदी को बहुत लोगों ने ये पतिक्रिया दी और बहुत लोग जो है वो यहाँ पर इसको गलत भी ढहरा रहे हैं लेकिन वहीं दूसी तरफ आप देख रहे होंगे कि इस चित्र के साथ एक और चित्र है और ये चित्र भी किसी और का नहीं बलकि राहूल गांदी का है और ये एक काटून बनाया गया था और 29 नवंबर 2018 को ये काटून शेर किया सतीश अचार्या ने जो famous काटूनिस्ट है और राहूल गांदी को ही defend करते हैं राहूल गांदी की ही पैरवी करते हैं तो देखिए जब वो ये काटून शेर करते हैं जिसमें राहूल गांदी है तिलक लगाया है एक फोटो में जो है उन्होंने दूसरी टोपी लगाई है जो है यहां पर धरम की टोपी लगाई है और ये देखिए इसको बहुत अच्छे तरीके से कॉंग्रेस के कारेकरताओं ने शेर किया और वोट कीजिए देखिए ये भी लिखा गया दत्तात्रे गोत्र है राहूल गांदी का ठीक यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होई किसी को जितने भी सोशल मीडिया पर आज कंगना र नोत ने ऐसी स्टोरी कुछ गलत नहीं है कुछ अलग नहीं है उससे साब से देखा जाए तो ये काटून है और ये फोटो एडिट की हुई है और यहां पर जब यह फोटो डाला जाता है कंगना नोत की तरफ से तो तमाम कॉंग्रेस के जो भी नेता है या कारिकरता बोखल यूजर है जैस हमिदान उन्होंने यूजर नेम आपना रखा हुआ है वो क्या लिख रहे हैं इस पर रिप्लाई करते हुए कि मेरे ख्याल से भक्त जो है उनको एक और लेसन मिलना चाहिए और लेसन क्या मिलना चाहिए सब जानते हैं यह वही CISF में भरती थी महिला जिसने क कंगना रनोत को थपड मारा था चंदिगर एरपोर्ट पर उसका फोटो शेर किये कि ऐसा ही लेसन जो है मिलना चाहिए अब सवाल यहां पर यह उड़ता है कि अगर कंगना रनोत को मारा गया थपड कॉंग्रेस के कारिकरता बोल रहे हैं एकदम सही है तो फिर यह भी सवाल उड़ते हैं कि जो इंद्रा गांधी के साथ हुआ जो राजीव गांधी के साथ हुआ वो भी तो एक ग्रज थी इंद्रा गांधी के साथ वो ग्रज जो है वो निकाली गई जो खालिस्तानी मुमेंट था उनकी तरफ से निकाली गई राजीव गांधी के साथ वो ग्रज ज कारिकार्टां की तरफ से चल रही है यहां पर वचाथा गया मोंस भीलो की करेंगे अब देखे यहां चंदन शर्मा हैं इनकी अलग प्रतिक्रिया है यह लिख रहे हैं कि कंगनर नोत एक शेरनी है जो दुश्मनों को हर तरीके से उकात बताना जानती है राहुल गांदी का अमर अकबर और एंथनी वाला तस्वीर अपने इंस्टाग्राम आईडी में शेर करके उन्होंने साबित कर दिया कि विपक्ष को उसी की बाशा में जवाब दिया जाएगा तो देखें लोग ये भी प्रतिक्रिया दे रहे हैं कि विपक्ष जो आवाज उठा रहा है विपक्ष जिस तरीके से हदकंडे अपना रहा है इतना जूठ विपक्ष बोल रहा है तो उनको उनी की बाशा में जवाब देना पड़ेगा और वही हुआ वही देखने को मिला ये फोटो दरसल जो लगाया गया है ये इसलिए लगाया गया कि जो राहुल गांदी पूरे देश बर में गुम गुम करके सबकी जाती पूछ रहे थे केवल एक बार अप्रतेक्ष रूप से क्योंकि नुराक ठाकुर ने सीधे नाम नहीं लिया था अप्रतेक्ष रूप से एक बार राहुल गांदी की जाती जो है यहाँ पर पूछ लिया नुराक ठाकुर ने उसके बाद पूरा विपक्ष जो है वो बुखला गया पूरा विपक्ष जो है वो सक्ते में आ गया और अब यहाँ पर इस तरीके के सवाल उठाने लगे है क्यों जब राहूल गांदी पूछ रहे थे बाकियों से जाती तब से ही था अब राहूल गांदी से पूछ ली तो उसको उन्होंने गाली से भी जो है डिनोट कर दिया कि गाली दी जा रही है यहाँ पर जो है अपमान किया जा रहा है तो क्या बाकि polsk पत्रगारों पूछ थे उस समय तो उनको पिटा भी जा रहा था कॉंग्रेस कार करता हूँ की दरफ से लेकिन राहूल गांदी ने आज तक कभी उसके बारे में निंदा नहीं किया उस बार कॉंग्रेस की तरफ से बैटिंग करते हैं यह लिख रहे हैं मुझे लगता है कंगना से निपटने के लिए राहूल गांदी के अभिशक्ता ही नहीं है उसके लिए तो कुलविंदर कोर ही काफी है वही कुलविंदर कोर CISF में जो महिला सिपाही भरती थी जिसने कंगना पनोत को थपड मारता बार बार सवाल यह है अगर कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता उस थपड से जो कंगना पनोत को मारा गया अगर उससे इतने खुश है तो फिर ये इंदरा गांदी राजीव गांदी उनकी हुई हत्या क वो शहीत करार दे देते हैं तो एक ही चरित्र के दोहरे मापधंड जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं अब इससे आगे बढ़ते हैं अलग लग जैसे मैं आपको बता रहा हूँ प्रतिक्रिया अब यह देखिए नाभिया जो है यह एक यूजर है यह लिख रही है कंगनाटनोत ने आज अपनी इस्टाग्राम स्टोरी पर राहूल गांधी यह तस्वीर लगाई है जिसमें लिखा हुआ है जाती जीवी कैसे बिना जाती पूछे जाती जनगना करानी है राहूल गांधी इस तरह के एडिटिट फोटो अपनी स्टोरी पर लगाई है अब दर्द होने लगा इनको अब जो यह सवाल पूछे जा रहे हैं राहूल गांधी से जो सवाल खड़ी किये जा रहे हैं अब इनका दर्द निकल करके बाहरा आ रहा है सोच यह जब पिछले 6-8 महिने से लगातार राहूल गांधी देश भर में गूम गूम कर सब की जाती पूछ रहे थे इनको पिटवाने का काम कर रहे थे तब तब तो इनको मज़े आ रहे थे लेकिन अब इनसे एक बार किसी ने वह हलका सा ट्रिगर कर दिया अलका सा पूछ लिया तो उसके बाद देखे किस तरीके से यहां पर सोचल मीडिया पर महोल बनाया जा रहा है अब ये चीज़े इनको गलत लग रही हैं, अगर आप Congress के account पर जाएंगे, social media platforms पर, आप देखिए, PM नरेंदर मोधी के लिए क्या-क्या कहा गया है, ये तो केवल एक edited photo है, इस पर यहाँ पर इतनी दिक्कत होने लगी है Congress Party को, सोच ये वो समय, जब नरेंदर मोधी को क्या-क्या कहा गया था, मोध का सोधागर कहा गया था, जब एक राज्य के वो मुख्यमंत्री थे, लेकिन उस समय ये Congress Party के तमाम कारे करता है, वो तो खुशी मना रहते देखिए, सोनिया गांदी ने कहा दिया, मोध का सोधागर कहा दिया, उसके बाद जो है, किस तरीके से मलिकार अरजुन खडगे ने इतनी बार गलत कहा, पियमोधी के लिए, पवन खेडा ने गलत कहा, मनीशंकर अयर ने जो है, नीच तक कह दिया था, उस समय तो उनको मजा आ रहा था, लेकिन आज एक edited photo लग जाता है राहूल गांदी का, तो पूरा विपक्ष जो है, वो बोखला उड़ता है, कि देखिए ये तो गलत हो रहा है, ये इस पर action होना चाहिए कंगनार नोत पर, एक बार आपने गिरेबान में भी जांक लिजए, अभी भी अगर आप लोग जा कर के देखेंगे एक बार, Congress का account देखेंगे, social media account, उस पर क्या-क्या कहा गया है PMOधी के लिए, अब यही जो नाभी यहां है, इनका एक और मैं आपको tweet यहां दिखाता हूँ, देखिए, एक और tweet उन्हों ने फोटो लगा है, excite कंगनार नोत, excite राहूल गांदी, अब देख इसलिए वो बाकियों को ट्रोल नहीं कर सकती, राहूल गांदी जो है वो एक popular leader है, उनको कोई defend करने की ज़रूरत नहीं है, अब यह जो नाभिया है, अब मुझे इस बात का जवाब दीजिए कि राहूल गांदी के नेत्रितम में इतने चुनाव लड़े Congress Party ने, राज्यों 1980 से लेकर के अगर हम अभी तक आएंगे, और फिर कहा जाए 1950 के बाद से जो चुनाव हुए है, अभी तक अगर देखा जाए, सबसे worst performance राहूल गांदी का रहा है, सबसे खराब, लेकिन इनको क्या नज़र आ रहा है, इनको राहूल गांदी में popular leader नज़र आ रहा है, defend करने इनकी सोच और इनकी समझ जो है, वो कहां तक जा सकती है, राहूल गांदी popular leader किस हिसाब से आप उनको popular leader मान रहे हैं, अभी तो leader of opposition है, लेकिन इससे पहले Congress Party के राष्टे देक्ष भी रहे, सब जगा उनके नेत्रितम में चुनाव हुआ, क्या हुआ, राज्यों से सरकारों पर सरकारे चली गई Congress Party की, बिल्कुल नीचे आ गई Congress Party, देश की सबसे पुरानी Party, पूरे राज्यों पर केंदर में उनका सरकार चलती थी, अब क्या हुआ, अब आगे बढ़ते हैं, ये देखिए, एक आम आद्मी Party से मर्थक हैं, ये क्या लिख रहे हैं, कंगनार नोट सम कुछ और expectation तो आप रख नहीं सकते, क्योंकि इन ही की party की निकली हुई एक नेता, जो राजसबास सांसन है, स्वातिमालिवाल, उनको तो नहाई ये दिला नहीं पा रहे हैं, उल्टा उनी पर allegation लगा दिये, थपड कांट जो हुआ, के ज्रिवाल के गर के अंदर, शीष मह कह रहे हैं, तो ये पहले से expected था, अब ये देखिए, सुप्रिया श्रीनेत, ये यहाँ पर भाशन दे रही हैं, क्या लेख रही हैं, बीजेपी के दिकाश लोगों की दुकान राहूल गांदी के खिलाफ जहर उगलने से चलती है, पहली बात, खुद आप इनकी वीडियोस निकाल करके देख लिजे, हर जेगा PM, मोदी के पीछे पड़ी रहती हैं, तो बाकियों को जो कह रही हैं, पहले खुद के गिरेबान में जानकर देखना चाहिए, इसुप्रिया श्रीनेत को, फिर लिख रही हैं, जातर की उपयोगिता सिर्फ उनके खिलाफ जूट फैलान तो देखे, आगे क्या करें इसुप्रिया श्रीनेत, इन में से दिकांची सुमीद में फुदकते रहते हैं कि क्योंकि ये जानते हैं, ये पार्टी में आगे बढ़ने का और नरेंदर मोदी की शाबासी पाने का सबसे आसान रास्ता है, तो ये खुद बता दें, कुछ मही पहले जब चुनाव चल रहा था, उस समय इन्होंने खुद कंगनार नोत के लिए क्या क्या पोस्ट किये थे, और उसके बाद क्या क्या दिया था कि ये तो किसी ने डाल दिया होगा, तो खुद नीचता की सारी हदें सुप्रिया शिनेत ने पार की हैं, लेकिन अब बाकिय को ज्यान देने के लिए यहां पर वो आ चुकी है, और तमाम चीजे कह रहे हैं कि राहुल गांदी को आपके जैसे मडबुद्यों से फरक नहीं पड़ता है, दूसरा जनता सब जानती है, तमाम चीजे जो है और भी आगे इन्होंने कहीं है, कि राहुल गांदी के खिलाफ जो है कि कोरी बकवास करते हैं, कुछ नहीं होता है, आगे इनको बढ़ना है, कुछ इन्होंने किया नहीं है, खुद का देख लें, इस बार तो टिकट भी नहीं मिला कॉंग्रेस पार्टी से, पिछली बार टिकट लड़ा था, टिकट मिला था, चुनाव लड़ा था और हार हुई थी, इस बार वो टिकट भी नहीं मिला और वो टिकट भी इसलिए नहीं मिला था, क्योंकि जिस इसाब से कंगना रुनोत के खिलाफ जो है, क्या मान सिकता है, महिलाओं के प्रति क्या मान सिकता है, सुप्रियर्शनेट की, वो सब चुनाव में देख चुके हैं, बेरहाल तो अब यहाँ पर अगर बात की जाए इस फोटो की जो डाला है यहाँ पर कंगनार नोत ने इस पर काफी जादा चर्चा जो है वो इस समय सोशल मीडिया पर छिडी हुई है और एक तरफ यह भी सच है जो कॉंग्रेस पार्टी के खुद कारेकरता बढ़ चड़ कर राहूल गांदी की फोटो लोग आय करते थे चुनाव से पहले लेकिन उसमें इनको कुछ गलत नजर नहीं आता और इसको ले करके इस फोटो को ले करके तमाम बाते इस समय सोशल मीडिया पर चल रही है बेरहाल आपका क्या कहना है इस पूरी खबर पर आपके इसाब से क् का तरीका था जैसे लोग कहा रहे है कि विपक्ष को इसी तरीके आड़े हाथ हो जो है बीजेपी को लेना होगा अब आपकी इस पर क्या रहा है आप ज़रूर हमारे सा कमेंड बोक्स में शेयर करें और बने रहें दन्यूज के साथ दन्यवाद